So hello friends, welcome back to shalini academics. मेरा नाम है शालिनी वर्मा। सो, आज मैं आप सभी के साथ class 3rd का unit 8 my silly sister chapter discuss करने जा रही हूँ। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जैसे ही कोई भी अपडेट डले उसकी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुँच जाए। सो, ये जो स्टोरी है भाई बहन के ऊपर है कि किस तरीके से एक उसकी लिटिल सिस्टर जो है वो सिली बिहेव करती है और उसका जो भाई है वो ये सारी बातें अपनी मदर को बता रहा होता है। तो चैप्टर को पढ़ लेते हैं। Mother, your baby is silly. Silly basically उसे बोला जाता है जो अलग अजीब व गरीब हरकतें करती हैं। तो यहाँ पर वो बोल रहा है मम्मी आपकी जो बेटी है वो बहुत ज़्यादा सिली है। She is so very childish. वो कितनी बच्ची है। She does not know the difference between the light in the street and the bright stars. वो इतनी सिली है कि उसको बिल्कुल भी अंतर नहीं पता जो सड़कों की लाइट होती है या चमकता हुआ तारा होता है कि ये दोनों अलग-अलग है, वो दोनों को ही एक समझती है। सो, यहाँ पर ये लड़का ये बताना चाह रहा है कि जो मेरी बहन है वो इतनी सिली है कि वो क्या करती है, जो गली की लाइट होती है और जो तारों की लाइट होती है उन दोनों को एक समझती है और ये सारी बातें वो अपनी मम्मी से बोल रहा होता है। When we play with pebbles, जब हम पत्थरों से खेलते हैं तो पेबल्स क्या होते हैं, छोटे-छोटे पत्थर या फिर कंचे। She thinks they are real food, तो वो उसको असली का खाना समझ लेती है और इवन वो कभी-कभी कोशिश करती है कि वो उनको अपने मुंह में भी रख ले, तो वो इतनी सिली है। सो, यहाँ पर इस लड़की को दो चीज़ों से कंपेयर करा गया और बताया गया किस तरीके से वो सिली है। पहला तो गली की लाइट और स्टार्स में वो एक समझ लेती है। दूसरी चीज़ जो पत्थर होते हैं वो उनको अपने मुंह में रख लेती है और खाने की कोशिश करती है। When I open a book before her, जब मैं उसके सामने बुक खोलता हूँ, and ask her to learn, मैं उसको पढ़ाता हूँ A B C, she tears the page, तो वो पेज को फाड़ देती है और जिस तरीके से आप देख सकते हैं अपने हाथ को ऊपर खोलती है और खुशी से हंसने लगती है। सो, यहाँ पर जब उसका भाई पढ़ाने की कोशिश करता है ए बी सी इस छोटी सी लड़की को, तो वो क्या करती है, वो बुक के पेजेस को फाड़ देती है और खुशी के साथ इस तरीके से हंसने लगती है। This is your baby's way of doing her lesson. तो इस तरीके से आपकी लड़की जो है वो पढ़ती है। When I shake my head at her in anger and scold her, जब मैं अपना सर गुस्से में हिलाता हूँ या उसको डांटने की कोशिश करता हूँ या मैं उसको शरारती बोलता हूँ तो वो मुझे देख के हंसने लगती है और इन सब बातों का मजाक उड़ाने लगती है। Everybody knows that father is away, सब जने जानते हैं कि हमारे पापा दूर हैं, दूर देश में काम करते होंगे।
But sometimes I call out father playful. So यहाँ पर मैं कभी कभार उसको फादर के नाम से जब बुलाता हूँ, she looks quickly about her in excitement, तो वो बहुत जोश के साथ देखती है और सोचती है कि पापा हमारे आजू बाजू ही हैं। सो यहाँ पर वो बोलना चाह रहा है कि जब मैं उसके साथ एक प्ले करता हूँ, एक ट्रिक करने की कोशिश करता हूँ कि देखो पापा आ गए हैं, तो वो एकदम से भागी चली आती है, उसको इतना भी नहीं पता कि हमारे पापा जो है वो दूर रहते हैं। सो यहाँ पर एक बड़ा भाई अपनी छोटी बहन की हरकतों के बारे में बता रहा है कि वो कितनी सिली है। Sometimes I hold a class with the donkeys that our washerman bring to carry away the dirty cloth. कभी कभार जो हमारा धोबी है, जो कपड़े धोता है, वो अपने साथ एक गधे को ले आता है, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा गंदे कपड़े उसके ऊपर लाद के लेके जाने होते हैं। तो मैं उसी के साथ, यानी कि डोंकी के साथ जब क्लास ले रहा होता हूँ और मैं उसको बोलता हूँ I warn her that I am the school master, मैं स्कूल मास्टर हूँ, and that she better not make any noise, और बेहतर ये रहेगा कि वो बिल्कुल भी आवाज़ ना निकाले, तभी वो चुपचाप हो जाती है। सो, यहाँ पर जब एक भाई डोंकी के साथ बैठ के अपनी बहन की क्लास ले रहा होता है और वो खुद को बोलता है कि मैं एक टीचर हूँ, मैं हेड मास्टर हूँ, तो बेहतर ये रहेगा कि तुम आवाज़ मत निकालो, तो वो ये सच्ची में समझ लेती है कि मैं एक हेड मास्टर हूँ और उसको आवाज़ नहीं निकालनी है, वो चुपचाप बैठ जाती है। I insist that she should call me दादा, मैं उसको ये भी बोलता हूँ कि वो मुझे दादा बोले, क्योंकि ना बड़े भाइयों को दादा बोला जाता है। सो यहाँ पर वो भाई चाहता है कि उसकी जो बहन है वो उसको क्या बोले, दादा बोले। अब यहाँ पर भाई बोल रहा है your baby want to catch the moon, आपकी जो लड़की है वो चाँद को पकड़ना चाहती है। शी इज़ रियली फनी, वो बहुत मजाकिया है। Mother your baby is silly, दोबारा बोल रहा है कि मम्मी आपकी जो गुड़िया है, जो आपकी बेटी है, वो बहुत ज़्यादा सिली है। She is so very childish, वो कितनी बच्ची है। और ये जो कहानी लिखी है वो लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर ने। आई होप आपको ये समझ आई होगी। अब हम इसके थोड़े से न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। चाइल्डिश मतलब बच्चा, पेबल मतलब पत्थर, डोंकी मतलब गधा, डर्टी मतलब गंदा, एंगर मतलब गुस्सा, एक्साइटमेंट मतलब बहुत ही ज़्यादा जोशीला, प्लेफुल मतलब खेलने लायक, नॉटी मतलब शरारती, वॉशरमैन मतलब कपड़े धोने वाला। सो, एक बार मैं इस पूरी स्टोरी को समराइज़ कर देती हूँ। इसमें एक भाई अपनी छोटी बहन की सिली मिस्टेक्स को अपनी मम्मी को गिनवा रहा होता है। पहले तो वो बोलता है कि वो स्ट्रीट लाइट और स्टार्स की लाइट में कंफ्यूज हो जाती है, उनको दोनों में अंतर नहीं पता है। जब हम पत्थर के साथ खेलते हैं तो वो पत्थर को खाने लगती है। जब मैं उसको बुक में ए बी सी डी पढ़ाता हूँ तो वो बुक्स को फाड़ देती है और खुशी से इस तरीके से हंसने लगती है। जब मैं उसको डांटने की कोशिश करता हूँ तो वो मेरी तरफ हंसने लगती है।
कभी कभार जो हमारा धोबी है वो अपने साथ डोंकी लाता है क्योंकि उसको गंदे कपड़े लेके जाने होते हैं। तो डोंकी के साथ मिल के मैं उसका हेड मास्टर बनने की कोशिश करता हूँ और मैं उसको बोलता हूँ कि तुम चुप रहो, नहीं तो मैं तुम्हारी पिटाई कर दूँगा। तब जाके वो चुप होके बैठ जाती है और वो इस नाटक को भी रियल समझने लगती है कि मैं उसका हेड मास्टर हूँ। आपकी बेटी कितनी सिली है मम्मी, इवन वो एक चाँद को भी पकड़ना चाहती है। सच्ची में वो बहुत ही ज़्यादा सिली है। सो, ये जो स्टोरी लिखी है ये रविंद्रनाथ जी ने लिखी है। आई होप आपको ये समझ आई होगी। अगर आपको मेरे द्वारा बताई गई स्टोरी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मैं जैसे ही कोई भी अपडेट डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। Thank you guys.